तो उत्तराखंड में भारी बारिश और तबाही के कारण उत्तराखंड विधानसभा की बैठक को अब आगे बढ़ा दिया गया है। विधानसभा की बैठक 4 और 5 जुलाई को होनी थी, लेकिन अब ये बैठक होगी 21 और 22 जुलाई को। तो भारी बारिश और तबाही के कारण ही उत्तराखंड विधानसभा की अभी बैठक टल गई है। 4 और 5 जुलाई को होनी थी, लेकिन अब इसकी तारीख आगे बढ़ा दी गई है। अब 21 और 22 जुलाई को ये बैठक होगी। सोनू सिंह है हमारे साथ इस खबर पर। सोनू, उत्तराखंड में अगले दो दिन भी स्थिति बेहद ही ज्यादा चिंताजनक है, संवेदनशील है। अगले दो दिन भी महफूज नहीं है क्योंकि लगातार जलस्तर बढ़ रहा है, अलकनंदा मंदाकिनी का जलस्तर बढ़ रहा है। तो पहले तो ये बताइए कि अभी राहत और बचाव कार्य किस तरीके से चल रहा है और अब जब अगले दो दिन भी और भी ज्यादा खतरनाक माने जा रहे हैं तो कौन-कौन से वो इलाके हैं जो बहुत ज्यादा संवेदनशील है और उन्हीं को देखते हुए वहां पे प्रशासन किस तरह से अलर्ट है?
देखिए शिल्पी, अभी रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। एनडीआरएफ, एसडीआरएफ और लोकल पुलिस के साथ साथ तमाम जो प्रशासनिक अधिकारी हैं जिला स्तर के वो और जो आपदा प्रबंधन विभाग से जुड़े हुए जो प्रशिक्षणार्थी हैं, ये तमाम लोग जो हैं रेस्क्यू ऑपरेशन करने में जुटे हुए हैं। जो लोग लापता बताए जा रहे हैं उनको तलाश करने की कोशिशें की जा रही हैं और जो फोर्सेज हैं वो इसमें एक अहम रोल निभा रही हैं। जिस हिसाब से मौसम विभाग ने अगले दो दिनों तक भारी से भारी बारिश पूरे प्रदेश भर में होने की आशंका जताई है, एक अलर्ट जारी किया है। निश्चित तौर पर शासन प्रशासन इसको गंभीरता से ले रहा है और जो जो सेंसिटिव जोन है, यानी चमोली से लेकर उत्तरकाशी से लेकर पिथौरागढ़ और अल्मोड़ा तक, जहां जहां पर खतरनाक जगह हो सकती है, जहां जहां पर ज्यादा संभावना है लैंडस्लाइड की हो सकती है, वहां पर पहले से ही फोर्सेज को अलर्ट किया गया है।
जी। हम्म। हम्म।
हेलीकॉप्टर स्टैंड बाय में रखे गए हैं और मेडिसिन के साथ साथ खान पान से संबंधित जो सामग्री है उसको स्टॉक स्टॉक के तौर पर रखा गया है।
हम्म।
तो ये कहा जा सकता है कि जो प्रशासनिक अमला है वो पूरी तरह से अब इस वक्त हरकत में और इसको गंभीरता से ले रहा है।
हम्म। सोनू, ये बताइए, जिस तरह से अलकनंदा और मन, और मंदाकिनी का जलस्तर लगातार बढ़ रहा है, तो जो नदी से सटे इलाके हैं, जो निचले इलाके की अगर हम बात करें, मैदानी इलाकों में, क्योंकि अभी अब स्थिति आगे और भी ज्यादा चिंताजनक बनी हुई है, नदी से सटे इलाके वहां पर जो रह रहे लोग हैं उनके लिए क्या कर रहा है प्रशासन?
सचिवालय में सीनियर अधिकारी बैठ करके मॉनिटरिंग कर रहे हैं कंट्रोल रूम में।
और क्योंकि चारधाम यात्रा भी चल रही है तो ऐसे में एहतियात के तौर पर क्या अभी भी कुछ ऐसे सड़क मार्ग है जहां पर यात्री फंसे हुए हैं या फिर जो रूट्स जो कनेक्टिंग है वो जिस तरह से डिस्टर्ब हुए हैं उन लोगों के लिए क्या किया जा रहा है?
देखिए, काफी अहम सवाल शिल्पी आपने किया है, क्योंकि जब पहाड़ों में बरसात होती है और तेज बारिश होती है तो निश्चित तौर पर जो नदियां हैं, अलकनंदा हो, मंदाकिनी हो या फिर जो और तमाम सहायक नदियां हैं, इनका जलस्तर बढ़ता है और जब इनके जलस्तर में इजाफा होता है तो निश्चित तौर पर जो नदी तट पर लोग रह रहे हैं उनके लिए खतरा बढ़ जाता है। ऐसे में जो आपदा प्रबंधन विभाग है, जो लोकल पुलिस अलग अलग थानों की, अलग अलग जिलों की है, जो नदी किनारे रह रहे लोग हैं उनको एहतियातन तौर पर अलग शिफ्ट करने की कवायद की जा रही है, क्योंकि किसी की भी जान माल का नुकसान ना हो, ये कोशिशें की जा रही हैं। और लोगों को एक अलर्ट भी जारी कर दिया गया है स्थानीय प्रशासनिक अधिकारियों के द्वारा कि किसी की जान पर कोई खतरा ना बने। लेकिन जैसे जैसे नदी का जलस्तर बढ़ रहा है, निश्चित तौर पर यह खतरा बढ़ता जा रहा है। और एक जो दूसरा विषय वो ये है कि भारी से भारी बारिश का जो ये अलर्ट है, इस भारी बारिश ने प्रदेश में जो चल रही चारधाम यात्रा उसको भी प्रभावित कर दिया है। इसके साथ साथ जो लोग यहाँ यात्रा पर आए हुए हैं उनको सेफ जोन में ठहराने की कोशिश प्रशासनिक अमले के द्वारा की जा रही है। तो ये कहा जा सकता है कि हर स्तर पर यानी युद्ध स्तर पर राहत पहुंचाने की कोशिश सभी लोगों को की जा रही है।
जी।
जो लोग यात्री के तौर पर यहाँ आए हैं उनको भी, और जो लोग मलबे में दब चुके हैं उनको तलाश करने की कोशिश की जा रही है। तो हर स्तर पर कोशिश की जा रही है।
जी।
अब देखना होगा कि जो ये चुनौती प्रशासन के सामने है, जिस चुनौती को लेकर के तमाम विधायकों ने आवाज उठाई थी और मुख्यमंत्री से आग्रह किया था कि जो कैबिनेट की बैठक होगी उसमें एक प्रस्ताव लाया जाए कि जो विधानसभा का सत्र चार और पांच जुलाई को आयोजित आहूत होना था, उस विधानसभा के सत्र की तिथि को आगे बढ़ा दिया जाए।
हम्म। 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 जी। हम्म।
अब इक्कीस और बाईस को विधानसभा का सत्र आहूत होगा। तो निश्चित तौर पर ये उत्तराखंड का इस वक्त संकट का समय हम कह सकते हैं और इससे पार पाने के लिए हर कोई कोशिश करने में जुटा हुआ है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल सोनू, और सबसे बड़ी चुनौती यहाँ मौसम की ही है। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया, आगे भी हम आपसे अपडेट लेते रहेंगे।